क्योंकि इसमें सिर्फ हम cards और cards के interpretation नहीं सीखते हैं हम life के essence को समझते हैं इस माध्यम से हम दूसरे की energy कैसे interpret करेंगे हम उन्ने क्या solution देंगे अगर कोई अपनी life की problems आपके पास लाए हैं तो आप उनकी सहायता कैसे कर सकते हैं तो let's begin एक introduction के साथ सबसे पहले इसको मैं एक divine tool की तरह मानती हूँ. Divine tool क्यों? क्योंकि ये मेरे spiritual side से मुझे connect करता है. दूसरी चीज कि ये ये चीज भी बताता है कि आज इतनी शमता है कि मैं किसी की सहायता करने योग के हूँ. That I am able to help someone, I am able to guide someone if the divine has chosen me. क्योंकि हम लोग का ये कई बारी हमें गलत फैमी हो जाती है कि I chose tarot. नहीं. कोई tarot को चुन नहीं सकता, कोई tarot को खुद से रीड नहीं कर सकता. Until and unless you are destined to do it. आप नहीं चुनते हैं इन energy zones को, ये zones चुनते हैं आपको. अगर आपने चुना होता इसे, तो आप शायद starting से ही कर रहे होते या आप जानते होते इसको. आपके subconscious में ये part कहीं ना कहीं stored है. हो सकता है आपने अपनी पिछले जन्में या उसे पुरानी life में ऐसा कुछ किया हो. या energy field से आप connected रहे हो. या इस life का आपका purpose हो, energy के थुरू आप दूसरों की सहायता करें. तो इसलिए मेरे लिए तो ये बहुत divination का एक tool है, divine tool है, क्योंकि इससे लोगों की सहायता भी हुई है और कई लोगों का इससे mark दर्शन भी हुआ है. आपको recording मिल जाएगी, in case अगर आपकी कोई class miss होती है, तो recordings uploaded होती है, but please go through it. अब हम आए हैं कि हम इस journey में क्या-क्या चीज़े cover-up करेंगे. सबसे पहली ये theoretical aspects हैं जो हम देखेंगे, जैसे tarot क्या है, basics क्या है, benefits क्या है, history क्या है tarot की. हमें क्या-क्या बातें याद रखनी चाहिए अगर हम किसी के लिए tarot reading कर रहे हैं, तो, जिनें हम ethics बोलते हैं. फिर कैसे आप इस journey की शुरुआत करेंगे, तो इसमें सबसे पहले हम अपने खुद को जानते हैं, जैसे हम अपने चक्रास को समझते हैं. अपने चक्रास को जानते हैं, ग्राउंड कैसे करना है, खुद को शील्ड कैसे करना है, क्योंकि देखिए, energy है. हम सब एक energy का अलग zone में रहते हैं और हम सब एक energy क्यारी करते हैं अपने साथ. आप देखते होंगे, कुछ लोगों से आप मिलते हैं और आपको एक्दम बहुत खुशी होती है, कि आप उनसे मिले, आप वो presence और वो pleasant feeling अपने साथ क्यारी करते हैं. कई बारी क्या होता है, कि हम किसी से मिलते हैं और उनसे मिलने के कुछ देर बाद ही हमें heaviness महसूस होती है, या हमें अपनी body के किसी particular area में pain या दर्द का एहसास होता है. तो इस feeling को हम कहते हैं कि उनकी energy आपके उपर आ गई. या आपने उसे absorb कर लिया. कुछ लोग बहुत sensitive होते हैं, इतने sensitive कि दूसरों का दुख सुनके ही उनकी आँखों में आसु आ जाते हैं. और वो उनकी energies भी absorb कर लेते हैं. तो ऐसे case में, अब आपके पास अगर बहुत सा हो सकती है, या normal life disturb हो सकती है. तो उस case में, हमें अपनी energy को कैसे protect करना है, कैसे खुद को ground करना है, ये सब techniques हम इसमें जानते हैं. फिर tarot cards basically colors और symbols का एक combination है. तो ये जानते हम कि वो colors और symbols को हम कैसे interpret करेंगे, अलग-अलग situation में. जैसे एक ही card, अगर किसी के career के लिए आता है, तो उसमें हम क्या कहेंगे, अगर किसी के relationship reading में आता है, तो उसमें हम क्या कहेंगे, अगर किसी की health से related आता है, तो हम कैसे चीज़ों का चुनाओ करेंगे तो ये सब चीज़ें हम experience से भी सीखते हैं, और साथ-साथ चीज़ें आपको मैं बताती हूँ कि आपने कहां अपना ध्यान के इंद्रत करना है, और उससे हम आगे बढ़ते हैं.